नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज का ये वीडियो सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि जो आंगनबाड़ी केंद्र है उसको प्री प्राइमरी स्कूल में टैगिंग के संबंध में कई बार आप सभी को निर्देश मिले होंगे कि जल्द ही राष्ट्रीय नई शिक्षा नीति के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों को प्री प्राइमरी स्कूल में टैग कर दिए जाएंगे। तो इसी के संबंध में एक बहुत बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बड़ा सा शीर्षक दिया गया है कि आंगनबाड़ी केंद्रों को स्कूलों से जोड़ने का विरोध, दरभंगा में धरना प्रदर्शन। तो ये जो खबर है बिहार के अलग अलग ज़िलों से इस प्रकार की खबर आ रही है कि जो आंगनबाड़ी केंद्र है उसकी टैगिंग जो है उस पर जल्द से जल्द रोक लगाए जाएंगे। और ये जो प्रदर्शन है वो बिहार राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ की ओर से प्रदर्शन किए जा रहे हैं कि आंगनबाड़ी केंद्रों की टैगिंग पर रोक लगाए जाएं। तो देखिए, इसी प्रकार का जो खबर है वो बिहार के एक और ज़िले से निकल के आ रही है। जैसे कि नवादा में भी इस प्रकार के जो धरना प्रदर्शन है वो शुरू हो चुके हैं कि स्कूलों से आंगनबाड़ी केंद्रों की टैगिंग पर लगाए रोक। ये जो खबर है वो हिंदुस्तान के न्यूज़ ऐप पर पब्लिश किया गया है और ये भी 11 जनवरी 2022 को पब्लिश किया गया है। तो वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाली है आप सभी के लिए, इसलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा और इस खबर को पूरा विस्तार से जानेंगे। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को आप अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। बिहार राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ ने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों को स्कूलों से जोड़ने का किया विरोध। समाज कल्याण मंत्री को संबोधित मांग पत्र जिला पदाधिकारी के माध्यम से समर्पित किया गया। बिहार राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ CITU के संबद्ध बिहार राज्य कमेटी के निर्णय के अनुसार अपनी 10 सूत्री मांगों के समर्थन में दरभंगा जिला के आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ के सदस्यों ने धरना दिया। देखिए, ये दरभंगा जिला नहीं पूरे बिहार की आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं की जो कमेटी है उस पर इस पे धरना प्रदर्शन कर रही है। इसका नेतृत्व बिहार राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ के राज्य के संयुक्त मंत्री शमशाद बेगम एवं दरभंगा जिला के ट्रेड यूनियन कोऑर्डिनेशन कमेटी के संयोजक एवं कर्मचारी नेता फूल कुमार झा संयुक्त रूप से कर रहे थे। कर्मचारी नेता फूल कुमार झा ने कहा कि केंद्र सरकार नई शिक्षा नीति के आड़ में आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद करने का षड्यंत्र रच रही है। देखिए, जो ये कहा जा रहा है कि जो आंगनबाड़ी केंद्र है उसकी टैगिंग किया जा रहा है, उसी के संबंध में ये जो षड्यंत्र है वो रचा जा रहा है। ना तो आंगनबाड़ी सेविकाओं का मानदेय बढ़ाया जा रहा है, ना ही उनको मोबाइल के लिए रिचार्ज का पैसा मिल रहा है। आगे देखिए क्या कहा जा रहा है कि आंगनबाड़ी केंद्रों को स्कूल से जोड़ने का कोई भी औचित्य नहीं है। बिहार राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ राज्य के संयुक्त मंत्री शमशाद बेगम ने कहा कि पोषण ट्रैकर के नाम पर आंगनबाड़ी सेविकाओं का उत्पीड़न बंद किया जाए। जो पोषण ट्रैकर है उस पर आंगनबाड़ी सेविकाओं को काफ़ी सारा दबाव दिया जाता है कि जो आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं वो जल्द से जल्द पोषण ट्रैकर ऐप पर वो अपना काम पूर्ण करें। इस प्रकार के दबाव आंगनबाड़ी बहनों को मिलते हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों को पूरक पोषाहार के लिए पर्याप्त मात्रा में बजट में आवंटन की व्यवस्था किया जाए। देखिए, जो पोषाहार की राशि है वो कई बार अलग-अलग ज़िलों में अलग प्रकार की पोषाहार की राशि दी जाती है, उसकी भी राशि एक समान रूप से सभी ज़िलों में दिया जाए, जिससे कि केंद्रों का संचालन सही ढंग से हो सके। तो इस प्रकार के जो धरना प्रदर्शन है वो आंगनबाड़ी केंद्रों की टैगिंग को लेकर किए जा रहे हैं। चलिए मैं आपको जो दूसरा न्यूज़ है उसके बारे में दिखाता हूँ कि इसमें क्या कहा जा रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे जो नवादा से खबर निकल के आ रही है कि केंद्र सरकार की नई शिक्षा नीति के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों को प्रारंभिक स्कूलों से टैग किए जाने का विरोध को सोमवार को जिले की आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं ने कलेक्ट्रेट के समीप धरना प्रदर्शन किया। कार्यक्रम बिहार राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ की जिला इकाई के बैनर तले किया गया। यहाँ पे देख सकते हैं संघ की जिलाध्यक्ष विजय प्रसाद सिंह ने सिंह के नेतृत्व में आंगनबाड़ी सेविकाएं संघ कार्यालय से जुलूस की शक्ल में विरोध प्रदर्शन करते हुए कलेक्ट्रेट गेट पर पहुंची। आंगनबाड़ी सेविकाएं स्कूलों को टैग किए जाने के विरोध में नारे लगा रही थी। इसके बाद सेविकाएं व सहायिकाएं रैन बसेरा में धरना प्रदर्शन पर बैठ गई। धरना को संबोधित करते हुए जिलाध्यक्ष विजय प्रसाद सिंह ने कहा कि अपनी मांगों को लेकर सेविकाओं ने आंदोलन किया है। देखिए, ये आंदोलन काफ़ी ज़रूरी है। आप सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाएं एकजुट होकर इस आंदोलन में भाग जरूर लें। उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति से सेविकाओं का भला होने वाला नहीं है। स्कूलों को आंगनबाड़ी केंद्रों से टैग का विरोध करते हुए कहा कि सेविकाओं की सेवा नियमित किया जाएगा। जब तक सेविकाओं को सही वेतन नहीं मिलेगा तब तक वे स्कूल नहीं जाएंगी। रोशना काजमी ने कहा कि सेविकाओं को जो सरकारी मोबाइल काम करने के लिए उपलब्ध कराया गया है वह बहुत दिनों से खराब है। मोबाइल रिचार्ज नहीं करवाया गया है। सेविकाओं ने मोबाइल रिचार्ज का रिचार्ज विभाग की ओर से कराने की मांग की है। देखिए, ये जो धरना प्रदर्शन है वो बिहार राज्य के सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाएं मिलकर जरूर करें, ताकि आपका जो मानदेय है वो मानदेय को बढ़ाया जाए और आपको नियमित किया जाए। साथ ही साथ जो मोबाइल रिचार्ज का पैसा है वो भी समय पर दिया जा सके। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप इस वीडियो को अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। साथ ही साथ जो लोग भी अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।